एकहाणी गुर सिखोन करके साधे शक्ती बारे हैं मैं सोणिया है जैसी बहुत सारी बानी पढ़ दे हैं तां असी लोका दे दिमाग दी सोच नूवी पढ़ सक्दे हैं वाँ मैं भी बहुत सारा पाठ करना चौन दी हां तां जो मैं कहा वह सच हो जाए हां जी जदोसी सिखी दे रात तुर देयां तांसी सूरज दे चर्ण तो पहला उड़ जानेया इस नान करके स्वास किरास नाम चाप देया मेनत कर देया अते सेवा कर देया साधे उते बहुत सारे पक्खों बेंत किरपाए कदे न कदे सानू इलाही शक्तियां भी मिल सक दिया हां मैं एनना शक्ति शाली होना चंद हां कि मैं ओना सब नानाज कर देया जो मैनू तंग कर दे हां गुरू साहब दे समय वी कई एहोचे सिक सान चेनादी सोज ऐसे तरा दिसी गुरू अरजन देव जी दे समय एक सिक होई हां पाई जेठा जोकी बहुत वफदार सान जिसकर के उनानू गुरू दे पंजा विच्वी शामिल किता गया सी गुरू साहब ही इस तर्तिव ते पार ब्रम्हन उनना तो उच्चा कोई होर नहीं अते पाई पिराना जी पंजा विच्वी एक होर गुर्शिक सन गुरू अरजन आप ही शांती दी मूरत हन पाई जेठा ते पाई पिराना उते ही सन जदो गुरू अरजन देव जी ने अपने आपनू सचती खातर कुरबान किता सी ओ उना विर्लिया विच्वोसान जिना ने अपनी अख़्ी गुरू अरजन देव जीनू असे है ते अक्या है कश्ट पोग दे वेख्या सी ओ उना दलै देखना भी बहुत ओका सी अते उना तो जर्या नहीं सी जा रहे है ए दुष्ट इंसान जो गुरु जी नू इन्नी तशद्द दे रहे है मैं अनू खतम कर सकदा हाँ लाहोर वीता इसते ही राजविच है क्यों न मैं पूरे शैर दही नाश कर दे है कि एहो सही नहीं है पिराने हाँ बिलकुल मैं दिल्ली धी राजविच दानी नू भी समाप्त कर दे हांगा ओ थोदी ही हुकूमत तो इसनू शै मिल दिया पर गुरु अरचन देव जी एन नहीं चौन दे सान कि ओ किसी भी प्रकार दादखल देन अते उनानू चुप करके शांत रेंड लई आख्या है जरना बहुत अउका सी पर उनाने गुरु दे शब्दते अमल कीता अते अपने प्यारे गुरु दे नाल खड़े रहे जदो बे अंत कश्टा तो गुजर रहे सान ओ गुरु जी दे नाल अंतले समय तकसान जदो वो मुड अमर सर नू आयता उनने सारी वारता गुरु जी दे बेटे नू दसी गुरु अरजन देव जी इस फानी संसार नू छड़के जोती जोत समा गय हन ओ प्यारे शहजादे हर गोविंद चे तुसी ही अगले गुरु हो गुरु अरजन देव जी दे बचन सी के तुसी एक योदे बनना है फौज त्यार करनी है अधियोना दा न्या करना है जिन्ना ने कोर पाप कमाया है शिरी गुरु हर गोविंद ने अपने पिता दे दिते हुकम नू पालन करन दा वादा कीता अते अखीर ओ आप वी बादशा दा सामना करन लहोर गए जान तो पहला उनने सब नू आदेश दिता सी कि उना दे वड़े जीवे की उना दे माता जी, माता गंगा जी अते बाबा भुड़ा जीदा कीहा ही मनना है एस दे उपरांथ कुरु जी आप ही के लिए विच बंदी बना ले गए पावे ये उना ने अपनी एच्छा नुसार ही होन दिता सी जिमें के तुसी बंदी छोड़ दी साखी तो जान देओ पाई जे ठा ते पाई पिराना तो बारा रो विच आ गए जहांगीर समराट ने एस सोच भी किमे लिया कि हो गुरु जी नु बंदी बना लवेगा असी ये गुरु दापमान बिलकुल नहीं होन दे सकते उन बहुत हो गया असी इस समराट नु आप ही सजा दे सकते हां पर असी जान दे हां कि गुरु साहब साथी शक्ती नु इस्तिमाल करन दी मनाहीं ही करन गे उस समय अमरे सर्तो बाबा बुड़ा जी गुरु जी दे माता जी पासो एक फर्मान लेके आए अपनी शक्ती दे अधिहन तुसी जो भी कर सकते हो करो अते मेरे पोट्र नु जल्दी तो जल्दी वापस अमरच सर् पहुंचा देओ जी माता जी कहन दे हन कि असी अपनी शक्ती नाल कुछ भी कर सकते हां ते ताँ चलो आसी भी फिर शेर बनके दिखों दे हां चलो मेरे नाल, जे तुँ आनू एह ठीक लगदा है, ते मैं त्यार हाँ असे उसता खात्मा कर दियांगे, गुरुजी जल्दों जल्द कैद विचो छुटने चाहिदे हन पाईजे ठी ने अपने नाल पिराणे नू ले लिया, तोना ने बियानक शेर दा रूप दारन कर लिया अगे बादशा दिल्ली विच एक विशाल किले विच रह रहा सी, सहुस रात वो शेर दे रूप विच तबदील हो गए वो दो बियानक शेर शाही सोन वाले कमरे विच दाखिल हो गए नहीं, मेरा अन्त आ गया है बादशा मदद लई कुर लाया अदे कुरू जी ने उसनू शेरा तो बचा लिया अगले दिन उना ने फिर शेर दा रूप दारन कर लिया अदे बादशानू टराया उस दे मंत्रिया ने बिलकुल इस काल दा विश्वास ना कीता कि ए असली शेर सनू उना नू लगया कि ए बेमार है तां उना ने बहुत वैदा हकीमा नुसा देया ताकि ओ ठीक हो जाए पर कोई मदद ना होई तां पाई जेठा वैदा पेश बढ़ाया अदे आप जाके समराट नू मिले कोई भी मेरी मदद नी कर सकिया मेरे रोग नू कोई न दस सकिया तेख देया जे तुसी दस सको असल विच तुसी बीमार नहीं हो मैं जानदा हां तो अडे नाल की हो रहा है रात वेले दो शेर ओंदे हन ते तो अडे दोए पासे आके बैठ जान दे हन हैं तो अनू इस बारे की में पता लगया मैं एक बहुत वड़े गुरू दा शागिर धा मैंनू बहुत कुछ पता है मैंनू एवी पता है जदो तुसी परिशानी विच हुन दे हो ता तोहानू गुरू हर गोबिन साहिब बचा लें दे हन नहीं ता शेरा ने हुण तक तोहानू मार देना सी वाँ तोहानू ते साच दा पता है मैं ऐसा की करां जो मेरी मौत ना आए तुसी गुरु हर गोविन साहिब नू बहुत जिर्दा अपने कैद विच रख्या है जितना तुसी पहला त्या किता सी उस तो किते बद समा हो गया है तुसी गुरु नू चूट बोला है ता करके ही शेर तुहाटी जान दे दुश्मन बने होए हन तुहाँनू उन्हाँनू जल्द तो जल्द रहा कर देना चाहिदा है तुहाँनू गुरु पास जाके उन्हाँके सीस निवाके मौफीदी फर्याद करनी चाहिदी है जेकर तुसी ओनानू आज ही रिहा ना किता, तां शेरा ने वी आज रात ही तो हाटा अंत कर देना है। आज रात? नई, नई, ओए, क्वालियर देखे लेदे से पाई आनू क्या देओ, कि गुरु हर गोबिन जीनू इसे वक्त रिहा किता जाए। पाई जेठा जिदी ए तरकीब काम आई। पाई जेठा गुरु साहीब दे दर्शनकरन दोबारा के लेज़े चले गए। गुरु जी, साड़े कोल एक खुशकाबरी है। पर गुरु जी जान देशान के की हो रहा है। अदे पाई जेठा तो कुछ निराश लग रहे सन। गुरु जी, की सब ठीक है। गुरु हर गुबिन साब जीने उना नूँ एक प्याला देता, ते हुकम कीता। पाई जेठा जह उट। इस प्याले वेज नदी तो पाने पार के लेया। आँची मेरे गुरु जी। नदी कोई ज़्यादा दूर नहीं सी। ओकीले तो निकले। नदी दे लागे गए। प्याला परेया। वापस आ गए। ते गुरु साब नूँ पेश कीता। पीण दी था। गुरु साब नेव नूखेया। हुण जाओ। ते पाणी दोबारा नदी विच पादे। वो हैरान हो गए। वापस मतलब अच्छा जी। सत बचन मेरे गुरु। उने गुरु दा हुकम मनेया। अच्छा आथे वापस नदी दे कंडे चले गए। सारा पाणी प्याले विचो नदी विच पादेता। अच्छा दोबारा अपने गुरु कोल चले गए। ते गुरु जी ने को पुछेया। जदो तुसी प्याला पहला परेया सी, तांकि तुवाननू नदी दे आकार विच कोई फरक लगया सी। कि नदी दे आकार काट गया सी। नदी विच ते बहुत पानी है। नहीं मैंनू ते कोई फरक मैसूस नहीं होया। तां गुरु जी ने पुछेया। जदो तुसी प्याला तुबारा नदी विच पादेता। तांकि तुवाननू अकार विच वट्टी लगी। प्याले दाते नदी नाल कोई तोली नहीं। उस नाल कोई फरक नहीं प्या। गुरु साहिब जी ने दस्या। जो गुरु का अर्थी शक्ती है। उस सदा ही नदी वांग वक्दी रहनदी है। गुरु दी नदी हमेशा ही परी रहनदी है। ना उसकता ही जा सकती है। सब अनुए सोजी ओन लगी। कि गुरु साहिब जी ने उन्हानो ऐ काम करन लई क्यों क्या सी। ए अपनी शक्ति दा सही इस्तमाल करन लई दित्ता गया एक उधारन सी गुरु जी अगे सिख्या देंदे रहे तो अनू अपने नेक कमा करके अते सेवा करके एक शोटे जीहे प्याले दी प्राप्ती हुई है पर उस शोटे जीहे कमाई नाल तुसी ये सूचया कि तुसी एक वटा कारा करोगे तां गुरु साहीब ने सारे अनू याद करवाया कि योह अपने आपनू रिहा करौन लई बहुत सारे कोतक रचा सकदे सान। जो शक्ती त्वाडे कोल हुने है गुरु करतो ही प्रापत हुई है कि इस कार विच त्वाडे चिनी शक्ती नहीं है अपने दिलनु ऐस सवाल करो। दिलना चाहिदा है। माता गंगा जी ने बाबा बुड़ा जी राही। एह हुकम कल्यासे के असी अपनी शक्ती नाल जो भी कर सकदे हां। ओ करिये। जिस नाल आप जी जल्दी रिहा हो सको। बाबा जी ने साड़ी इस तरकीब दी हिमायत कीती सी। फेर वी आप जीनु सब दा पला मालूम है। अते मैं तोहाड़ी आज्यादा पूरन तौरते पालन करांगा। गुरुजी ने अकाल पुरुक्ती आज्याणों मनेया ते आख्या। असी की कर सकते हां। असी माता जी अते बाबा जी दे बचन नहीं मोट सकते। तां तोहाणू कुई सजा नहीं होएगी। पर सानू एजे काम नहीं करने चाहिए। तां गुरु साहीब जी ने सब नू संता दे मारक बारे समझाया सब तो वटी शक्ती ये है कि शक्ती हुन्दे होई भी योस्ता इस्तमाल नहीं करना ना जर्या चान वाले नू असी चर्ना सिखना है पगत वना दे चर्ना दे दूल दोच्ते हन जो सदा अकाल पुरुखते पाने विच रेंदा है हाँ जी मेरे गुरुजी मैं आप जीदे जीवन दे मारक दी पालना करांगा तां सी इलाही शक्ती बारे की सिख्या? की जेकर साथे कोल कोई ठोस वज़ा भी है तावी सानू और नानू डराना नहीं चाहिदा की साथे शक्ती पहले जिन्नी है अधे गुरुजी शक्ती नदी जिन्नी शाबाश साथे विच्चो कई शरीरक तोरते तूझे तो ताकतवर हान अधे कोई दिमागी तोरते ताकतवर है किया कोल इलाही शक्तियां वी हान जो दूजिया कोल नहीं हान सानू सदा याद रखना चाहिदा है कि साथे जो भी शक्तिया हान उसाब बस एक प्याले जिन्याहान एक पूरे समंदर दे सामने एसाड़े वास विच नहीं है कि उस शक्तिनों काबू करिये उस गुरु दी शक्ति दी आपनी ही मेहर है अते आपना ही पहाव है ऐसा डेलाई है कि असी उस्दी पालना करिए अते गुरु दे हुकम विच रहिए गुरु जी केंदेहान अचर चरेता सिद्ध होई सिद्धी ते बुद्ध पाई जेकर इनसान ना खाते जानवाले नूँ खालवे तद ओहो पूरण पुरुष्टे वंदा है पुरुणता दे रही स्यानप प्रापत कर लेंदा है ये कहानी पसंद आई हुए तब इस्तरों दिया हो रही वीडियो सब्स्वाइब करो झालवे झालवे झालवा सब्स् equist